हेलो चैंपियंस, आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा, Geography के मैप में फुल मार्क्स। जी हां दोस्तों, आज हम लोग Geography का चैप्टर थ्री water resources करने वाले हैं एंड water resources में हम लोग मेजर डैम्स करेंगे और मेजर डैम्स को लोकेट करने में कई बार दिक्कत आती है, बट ट्रस्ट मी, आज मैं आपसे ऐसी ट्रिक शेयर करूंगा कि जैसे ही ब्लैंक पॉलिटिकल मैप आप अपने सामने रखेंगे, मेजर डैम्स की लोकेशन आप एक नजर में आसानी से आइडेंटिफाई कर लेंगे, राइट। और हमेशा की तरह वीडियो के अंत में एक आपको सरप्राइजिंग एलिमेंट मिलेगा जो कि आपके बोर्ड के एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए बहुत ही यूजफुल साबित होगा। तो इसी के साथ आइए शुरू करते हैं। तो ये रहा हमारा chapter three water resources and water resources में दोस्तों हम लोग करेंगे मेजर डैम्स। दोस्तों आप लोग जैसा कि जानते हैं कि मेजर डैम्स केवल एट मेजर डैम्स हैं जिसे हमें लोकेट करना सीखना है और हमें यह भी याद रखना जरूरी होगा कि कौन सा डैम किस रिवर पे है और किस स्टेट पे है, राइट। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला हमारा मेजर डैम आता है सलाल, राइट। अच्छा, उससे पहले आप लोग देख लीजिए total eight total eight maps हैं, three three six plus two, total eight maps, यानी आगे आने वाले एट मिनट में हम इस water resources वाले चैप्टर के फुल मार्क्स की तैयारी कर रहे हैं, राइट। तो पहला रहा हमारा सलाल, तो ये रहा हमारा मैप। अब हम इसे प्लॉट करना सीखेंगे। हाँ दोस्तों, आप लोग प्लीज ब्लैंक पॉलिटिकल मैप और पेंसिल लेके जरूर बैठिए, क्योंकि ट्रिक्स जब मैं शेयर करूंगा और मेरे साथ ही आप लोग प्लॉट करते चलोगे ना तो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होगा, राइट। तो मेक श्योर कि आप पेंसिल और ब्लैंक पॉलिटिकल मैप लेके बैठे हैं। देखिए हमारा पहला मैप, पहला हमारा जो डैम है वो सलाल है। सलाल जो है जो सलाल जो है वो जम्मू कश्मीर में है और ये चिनाब रिवर पे है। तो देखिए ये हमारा हो गया जम्मू कश्मीर, राइट। जम्मू कश्मीर का अगर आप ध्यान दीजिए, आप लोग जम्मू कश्मीर के अगर आप इस हिस्से को जिसको मैंने सर्कल किया, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको वी दिखेगी, राइट। ये जो वी है, राइट, ये जो वी है, वी का ये देखिए वी बना, एक हिस्सा ये हो गया, दूसरा ये, तो ये जो वी बन रहा है, राइट, ये जो वी बन रहा है, वी का ये जो जहां से वी शुरू हो गया यानी पहला हिस्सा, ये देखो ये हो गया आपका, ये हो गया आपका सलाल डैम। सलाल डैम अपना यहीं पे है, राइट। अब सलाल डैम ये जम्मू कश्मीर है, ये तो अपना लद्दाख वगैरह हो गया, जम्मू कश्मीर है। सलाल डैम किस रिवर पे है, ये रहा अपना, पहले इसे मार्क कर लेते हैं, हो गया सलाल, राइट, ये हो गया अपना सलाल।
और सलाल डैम किस रिवर पे है? चिनाब रिवर पे। और चिनाब रिवर देखिए आपकी ये रही, ये रही चिनाब रिवर, यहाँ से इंडिया से निकल के पाकिस्तान चली जाए रही है, राइट, पाकिस्तान चली जा रही है। यानी अगर इंडिया वाले चाहें तो पाकिस्तान को भूखा और प्यासा मार सकते हैं, लेकिन आ, कुछ इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस होती हैं, कुछ ट्रीटीज़ होती हैं, लेकिन आ, जब भी आ, पाकिस्तान बहुत ज़्यादा उड़े तो उसे हम इंडिया वाले लोग आसानी से ज़मीन पे ला सकते हैं, राइट। तो ये हो गया हमारा सलाल, ये हो गया अपना चिनाब रिवर पे। चिनाब रिवर आप याद रखिए, ये हेल्प करेगा लोकेट करने में। और मान लीजिए आप पूछते हैं कि name the name and locate the dam which is there on the Chenab river, right, तो उस समय आपकी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। चलिए दूसरा हम लोग देखते हैं। दूसरा हमारा जो डैम है वो है जो अपना वहां पे हिमाचल प्रदेश में है, राइट। हिमाचल प्रदेश में कौन सा डैम है? भाखरा नांगल, राइट। तो देखिए भाखरा नांगल डैम को, उसकी भी एक ट्रिक है, खूब ध्यान से देखिए। ये देखिए, ये आप, ये हमारा पंजाब, पंजाब स्टेट है, ये हमारा है हिमाचल प्रदेश, राइट। अब ट्रिक बताने वाला हूँ, प्लीज ध्यान से देखिए कैसे करेंगे। ये देखिए पंजाब का वो हिस्सा, ये देखिए ध्यान से, पंजाब का वो हिस्सा जो हिमाचल प्रदेश में एक तरीके से घुसा हुआ है, आप देख सकते हैं, राइट। ठीक इसी के ऊपर, ठीक इसी के ऊपर ये रहा अपना भाखरा नांगल। भाखरा नांगल के लिए मैं यहां पे बी और एन लिख दे रहा हूं, बी से भाखरा, एन से नांगल। भाखरा नांगल किस रिवर पे है? भाखरा नांगल जो है वो सतलुज रिवर पे है, राइट। हिमाचल प्रदेश स्टेट में है और सतलुज रिवर पे है। और ये रहे अपने सतलुज रिवर। और ये भी, ये भी देखिए सतलुज, सतलुज रिवर का ये रास्ता नहीं है, मैं बताता हूं। सबसे पहले तो ये जो पंजाब वाला हिस्सा जो हिमाचल प्रदेश में घुसा हुआ है, राइट, तो यहाँ पे आपने मार्क कर दिया। और ये जो सतलुज रिवर आ रही है, ये सतलुज रिवर अपनी यहाँ से आ रही है, ये देखिए सतलुज रिवर जा रही है और धीरे धीरे ये यहाँ से पाकिस्तान में निकल जाती है। बेसिकली सतलुज रिवर और चिनाब रिवर दोनों इंडिया से निकल करके पाकिस्तान में जाती हैं, जो पाकिस्तान के लिए मेजर सोर्स ऑफ वाटर है, राइट। तो इंडिया जब भी चाहे भूखा प्यासा कर सकता है पाकिस्तान को, राइट। चलिए अब जो हमारा तीसरा डैम है वो है हमारा टेहरी। टेहरी डैम उत्तराखंड में है, आइए देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा उत्तराखंड स्टेट है। अगर पता है, अगर आपको मैप्स सॉल्व करना है लोक और मैप्स की लोकेटिंग या प्लॉटिंग अच्छे से समझनी तो आपको इंडिया के सारे स्टेट्स पता होने चाहिए। तो मैं तो आपको सलाह दूंगा कि इंडिया का ब्लैंक पॉलिटिकल मैप सामने रखें और एक फील्ड पॉलिटिकल मैप सामने रखें। पहले सबसे पहले सारे स्टेट्स को आप लोग पहचान लें, तो उससे काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगी। फिलहाल चलिए आगे बढ़ते हुए हम लोग देखते हैं। ये रहा अपना उत्तराखंड। ये देखिए उत्तराखंड का वो हिस्सा, उत्तराखंड का वो हिस्सा है जो ये देखो ये उत्तर प्रदेश है। उत्तराखंड का वो हिस्सा जो उत्तर प्रदेश में घुसा हुआ है, ये हमारी ट्रिक है, इसको हम लगातार यूज करते रहते हैं। तो ये देखिए ये वाला हिस्सा जो उत्तर प्रदेश में घुसा हुआ है, इसकी हेल्प से इसकी हेल्प से हम लोग समझेंगे। ये रहा हमारा टेहरी डैम। तो देख रहे हो ना आप लोग, ये जहां पे ये देखो, ये ये वाला हिस्सा, ये हो गया आपका, ये हमारा हो गया टेहरी डैम। और टेहरी डैम हमारा कहाँ है? हमारा जो टेहरी डैम है दोस्तों वो भागीरथी रिवर पे लोकेटेड है, राइट। तो हम लोगों ने अभी तीन डैम्स पढ़े। कौन कौन से डैम्स पढ़े हैं? हम लोगों ने पढ़ा सलाल डैम जो जम्मू और कश्मीर में चिनाब रिवर पे है। दूसरा हम लोगों ने पढ़ा भाखरा नांगल जो हिमाचल प्रदेश में है, किस रिवर पे है? सतलुज रिवर पे है। और आप लोग याद आ, मतलब कॉमन सेंस वाली बात है, इसको याद ही रखते हैं कि आ, जो चिनाब रिवर है और जो सतलुज रिवर है वो दोनों पाकिस्तान में जाती हैं, इसलिए पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा उड़ना नहीं चाहिए, जब हम चाहेंगे उसे धरती मिला देंगे, राइट। अच्छा, तीसरा हम लोगों ने पढ़ा टेहरी। टेहरी जो है भागीरथी रिवर पे है और उत्तराखंड में है। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं। जो हमारा तीसरा जो हमारा तीसरा डैम है वो आता है हमारा राणा प्रताप सागर। जैसा कि नाम से आप बता रहे राणा राणा प्रताप सागर, महाराणा जो हिस्टोरिकल फिगर राणा प्रताप जी हैं, तो राणा प्रताप जी कहाँ से थे? राजस्थान से थे। तो राणा प्रताप सागर कहाँ होगा? राजस्थान में होगा। तो आइए देखते हैं, सबसे पहले देखिए राजस्थान, ये रहा हमारा राजस्थान, राइट। ये हो गया हमारा सारा राजस्थान का एरिया हो गया, ठीक है। तो राजस्थान में देखते हैं राणा प्रताप सागर कहाँ है। दोस्तों ये वाले एरिया पर आप फोकस करिए, ये वाला एरिया राजस्थान का वो एरिया जो राजस्थान का वो एरिया जो मध्य प्रदेश में घुसा हुआ है, राइट। तो अगर इसको आप ध्यान से देखेंगे तो देखिए जहां से शुरुआत हो रही है, देखिए ये देखिए ये राजस्थान का एरिया जो मध्य प्रदेश में घुसा हुआ, तो यहाँ पे देखिए जहां पे शुरुआत हो रही है, ये रहा आपका, जहां पे जहां पे शुरुआत हो रही है घुसने की, वहीं पे आप इसे आ, कर सकते हैं। और ये रहा आपका राणा प्रताप सागर। और राणा प्रताप सागर दोस्तों ये है चंबल रिवर पे, ये चंबल रिवर ये देखिए आगे जाके हम मिल जाती है। तो राणा प्रताप सागर राजस्थान में है, आप देख सकते हैं राणा प्रताप सागर राजस्थान में है चंबल रिवर पे, राइट। तो अगला हमारा जो डैम, मेजर डैम है वो है हमारा सरदार सरोवर डैम। आप लोग जानते हैं सरदार सरोवर डैम गुजरात में है और किस रिवर पे है? नर्मदा रिवर पे। आइए देखते हैं गुजरात, सबसे पहले स्टेट आइडेंटिफाई करते हैं। ये रहा हमारा गुजरात, ये रहा हमारा गुजरात, और ये है हमारा महाराष्ट्र, और ये रहा हमारा मध्य प्रदेश, राइट। अब देखिए ट्रिक को ध्यान से देखिए। अब देखिए जो महाराष्ट्र का वो हिस्सा, महाराष्ट्र, ये स्पेशली ये वाला देखिए आप लोग ध्यान से देखिए, मैं सर्कल कर रहा हूं। महाराष्ट्र का वो हिस्सा जो गुजरात में घुसा हुआ है या गुजरात की तरफ बढ़ा हुआ है, ऐसे समझ लीजिए। अब देखिए जैसे ये वाला देखिए, ये हिस्सा, ये वाला हिस्सा यही गुजरात में घुसा हुआ है या गुजरात की तरफ बढ़ा हुआ है, तो ठीक आप यहाँ पे ये सर्कल लगा दीजिए, ठीक है, इसके अपर पार्ट में ये, ठीक है, ये हो गया आपका कौन सा डैम होगा? सरदार सरोवर। इसको कैसे याद रख सकते हैं आप? सरदार वल्लभ भाई पटेल कहाँ से थे? गुजरात से थे, तो उन्हीं के नाम पे ये सरदार सरोवर डैम भी बना है। जैसे हम लोगों ने राणा प्रताप सागर कहाँ, राणा प्रताप सागर डैम किसके नाम से बना है? महाराणा प्रताप के नाम से बना है। बचपन में हम सभी ने पढ़ी है ना महाराणा प्रताप के हॉर्स चेतक की पोएम के बारे में, राइट। तो इस तरीके से आप लोग याद रख सकते हैं। तो राणा प्रताप सागर राजस्थान में हो गया एंड अपना सरदार सरोवर डैम जो नर्मदा रिवर पे है वो गुजरात में हो गया, राइट। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है दोस्तों। अगर आपको समझ में आ रहा है, अगर आपको ये यूजफुल लग रहा है, please subscribe let's score 100 and like the video, ठीक है। चलिए अब हम लोग, हम लोगों ने ये भी कर लिया। नेक्स्ट आता है हमारा, आप इसे देख सकते हैं, सरदार सरोवर डैम कहाँ पे है? गुजरात में, नर्मदा रिवर पे। नेक्स्ट हमारा आता है जो कि हीराकुड। ये हीराकुंड नहीं है, कई लोग गलती से हीराकुंड पढ़ते हैं, ये हीराकुड डैम है। और हीराकुड डैम कहाँ है? हीराकुड डैम है हमारा ओडिशा में। आप लोग देखिए यहाँ पे, ये रहा हमारा उड़ीसा। पहले स्टेट को आइडेंटिफाई करते हैं, ये रहा हमारा उड़ीसा, राइट। अब हम हीराकुड डैम को लोकेट करते हैं और हीराकुड डैम किस रिवर पे है? महानदी पे है। देखते हैं, अगर आप देखो उड़ीसा के मैप को ध्यान से देखो तो यहाँ पे, यहाँ पे आप देखिए ध्यान से, जहाँ पे ये उड़ीसा का ये एरिया देखिए झारखंड में मिलने वाला है, जहाँ पे झारखंड में मिलने वाला है उससे पहले आप देखो तो ये एक ऐसा एरिया है जो आपको दिखेगा कि वो छत्तीसगढ़ की तरफ घुसा हुआ है या बढ़ा हुआ है। तो आप इस एरिया को आइडेंटिफाई करिए। हाँ, ये वाला एरिया अब देखिए, तो बेसिकली ये वाला एरिया देख रहे हैं आप, थोड़ा सा जो छत्तीसगढ़ की तरफ बढ़ा हुआ है, है ना। तो अगर आप हीराकुड डैम को लोकेट करना चाहते हैं तो हीराकुड डैम रहा आपका ये, ये रहा आपका हीराकुड डैम। हीराकुड डैम आपका ये महानदी पे है और ये रहा महानदी, राइट। ये महानदी रही अपनी, ये हीराकुड डैम महानदी, राइट। ये हो गया अपना, ये हो गया अपना हीराकुड डैम, हीराकुड, हीराकुड डैम हो गया जो महानदी में है, जो उड़ीसा में है, राइट। नेक्स्ट हम लोग ट्राई करते हैं। नेक्स्ट है हमारा नागार्जुन सागर डैम। इसकी भी एक बहुत आसान सी ट्रिक है। आइए सबसे पहले, अच्छा नागार्जुन सागर डैम के बारे, बारे में खास बात क्या है कि ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पे है। आइए इसे लोकेट करते हैं, सबसे आसान तरीका है। अच्छा जो नागार्जुन, आइए पहले इसे लोकेट करते हैं। आप ये देखिए, ये हो गया हमारा आंध्र प्रदेश और ये हो गया हमारा तेलंगाना, राइट। अब देखिए है कहाँ पे, आप देख रहे होंगे, ये देखिए, ये जो आपको डब्ल्यू जैसा दिख रहा होगा, ये डब्ल्यू जैसा आप लोगों को दिख रहा होगा, ये डब्ल्यू जैसा, ठीक है ना। इस डब्ल्यू की हेल्प से हम लोग इसको प्लॉट करते हैं। देखिए जहां पे ये डब्ल्यू आपको दिख रहा है, है ना, डब्ल्यू का ये देखो, ये डब्ल्यू का ये जो बीच वाला हिस्सा है, ये बीच वाला, ये देखिए, ये डब्ल्यू का जो बीच वाला हिस्सा है यहीं पे लोकेट कर दिए, और ये रहा आपका नागार्जुन, ये हो गया आपका नागार्जुन सागर डैम। अब ये देखिए, आप लोग जानते हैं कि नागार्जुन में अर्जुन है, अर्जुन और कृष्णा, अर्जुन और कृष्णा की दोस्ती या कंपेनियनशिप काफी फेमस है। तो नागार्जुन सागर डैम तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बॉर्डर पे है और किस रिवर पे लोकेटेड है? ये है ना अर्जुन कृष्णा रिवर पे, राइट। अर्जुन कृष्णा, अर्जुन कृष्णा। सो नागार्जुना सागर किस आ, रिवर पे लोकेटेड है? कृष्णा रिवर पे। अब देखिए कृष्णा रिवर यहां से ओरिजिनेट करती है, कृष्णा रिवर यहां से ओरिजिनेट करती है और फिर ये आंध्र प्रदेश में एंटर करके फिर ये फिर तेलंगाना, ये फिर धीरे धीरे यहाँ पे आ जाते हैं, राइट। तो हो गया अपना नागार्जुन सागर डैम। अब जो दूसरा डैम आता है वो है हमारा तुंगभद्रा। तुंगभद्रा जो डैम है वो तुंगभद्रा रिवर पे ही लोकेटेड है और किस स्टेट में है? कर्नाटका। उसको आइडेंटिफाई करना बहुत ही आसान है अगर आप ध्यान से देखें। सबसे पहले देखते हैं हम स्टेट को। ये रहा अपना स्टेट ऑफ कर्नाटका और ये रहा अपना स्टेट ऑफ तेलंगाना, राइट। अब देखिए ध्यान से, अगर आप यहां नीचे आए, देखिए ये जो आंध्र प्रदेश का बॉर्डर है, एक्चुअली तीनों स्टेट का बॉर्डर अगर आप देखें, ये देखिए अपना तेलंगाना हो गया, ये आंध्र प्रदेश हो गया, ये हो गया अपना कर्नाटका, राइट। तो यहीं पे ध्यान से आप देखो, ये ये एक सीधी लाइन दिख रही है आपको, ये जो है आंध्र प्रदेश की एक सीधी लाइन दिख रही है। जो सीधी लाइन दिख रही है, सीधी लाइन से ठीक आप समझ लीजिए कि फोर मिलीमीटर या फाइव मिलीमीटर की दूरी पे ये लगा दीजिए। ये रहा तुंगभद्रा डैम। इसके लिए मैं टी लिख रहा हूं, तो ये हो गया हमारा तुंगभद्रा डैम। और तुंगभद्रा डैम किस रिवर पे लोकेटेड है? तुंगभद्रा डैम लोकेटेड है या तुंगभद्रा रिवर। तुंगभद्रा रिवर यहाँ से आती है और यहाँ पे जो मैं आप लोगों को बताना चाह रहा था, यहाँ से जो आती है Krishna river, right, Krishna river में ही मिल जाती है ये अपनी तुंगभद्रा रिवर। कृष्णा रिवर में तुंगभद्रा रिवर आ, मिल जाती है और आके जा करके ये बे ऑफ बंगाल में फॉल करती है। यहाँ पे जो महानदी थी वो भी बे ऑफ बंगाल में फॉल करती है। यहाँ पे जो नर्मदा रिवर जिसपे सरदार सरोवर डैम है वो भी वो इसमें अरेबियन सी में फॉल करती है, राइट। तो ये रहा हमारा मेजर डैम्स और वो किस किस स्टेट्स में लोकेटेड हैं और उनके साथ साथ किस रिवर पे वो बने हुए हैं, राइट। अब now it's time for the surprising element. Before we move to surprising element, एक बार हम फटाफट क्विक रिकैप कर लेते हैं। हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा? हम लोगों ने पढ़ा कि सलाल डैम किस रिवर पे है? चेनाब रिवर पे है। कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। फटाक से लोकेट कर लेते हैं, ये रहा, ये हो गया हमारा सलाल। दूसरा हमारा डैम है हीराकुड डैम। हीराकुड डैम कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में। किस रिवर पे है? सतलुज रिवर पे। कहाँ से लोकेट कर सकते हैं? ये रहा।
तीसरा हम लोगों ने क्या पढ़ा था? तीसरा हम लोगों ने पढ़ा था टेहरी डैम। टेहरी डैम कहाँ है? उत्तराखंड में। किस रिवर पे है? भागीरथी रिवर पे है। वो है कहाँ? वो ये रहा, लोकेशन ये हो गई। उसके बाद चौथा हम लोगों ने पढ़ा था राणा प्रताप सागर, जो कि राजस्थान में है और नर्मदा रिवर पे है। ये हो गया हमारा राणा प्रताप सागर। चौथा हम लोगों ने पढ़ा था सरदार सरोवर डैम। सरदार सरोवर डैम हमारा गुजरात में है और सॉरी ये ये वाला डैम, ये ये वाला चंबल रिवर पे है, जो हमारा राणा प्रताप सागर है राजस्थान में है और चंबल रिवर पे है। और सरदार सरोवर डैम नर्मदा रिवर पे है, जो मैंने बताया कि नर्मदा रिवर ये जाके इसमें अरेबियन सी में फॉल करती है, राइट। उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा? उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा हीराकुड डैम। हीराकुड डैम कहाँ है? उड़ीसा में। किस रिवर पे है? महानदी पे। हीराकुड डैम ये रहा, हीराकुड डैम हमारा ये रहा। उसके बाद हम लोगों ने क्या पढ़ा? नागार्जुना सागर डैम, जैसे जिसमें हम लोग डब्लू वाली टिक लगाए थे, ये बॉर्डर पे ही है, ये रहा हमारा नागार्जुना, नागार्जुना सागर डैम। और इसमें क्या है? नागार्जुना, अर्जुन, अर्जुन है तो कृष्णा रिवर पे, राइट। उसके बाद तुंगभद्रा, तुंगभद्रा कहाँ पे है? हम लोगों ने देखी थी ये सीधी लाइन, सीधी लाइन के फोर सेंटी, फोर सेंटीमीटर नहीं, four millimetre, four millimetre left में आप लगा दो, ये हो गया आपका। तो ये रहा। Now it's time for the surprise and surprise is this, ये रहा आपका। देखिए ये तो सॉल्यूशन रहा, सरप्राइज नहीं, ये सॉल्यूशन रहा। ये आप लोगों को पीडीएफ के फॉर्म्स में, पीडीएफ के फॉर्म में ये नोट्स मिल जाएगी, ताकि आप लोग मेजर डैम्स, स्टेट वगैरह और उनकी लोकेशन अच्छे से आप लोग प्लॉट कर लीजिए। दो तीन बार आप लोग प्रैक्टिस करेंगे ना तो अपने आप आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा और खूब अच्छे से कर पाएंगे। Now this is the surprise, test your preparations. दोस्तों देखो, आप लोगों का प्री बोर्ड चल ही रहा है और साल भर से आप लोग पढ़ाई कर ही रहे हैं। Now it's time for you to check the level of your preparation. तो मैंने पिछले साल का बोर्ड का क्वेश्चन पेपर से ये क्वेश्चन उठाया है। इसमें अपना, इसमें देखिए Geography तो है ही है, इसमें हिस्ट्री भी मैंने जानबूझ करके आ, लगाया हुआ है, क्योंकि हम लोग हिस्ट्री का जो अपना नेशनलिज्म इन इंडिया है उसका मैप हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो आप लोग आ, अपनी check your level of preparation, and अगर आप कर लेते हैं तो आपकी तैयारी समझ लीजिए बहुत अच्छी है, क्योंकि इस, इसलिए मैंने बोर्ड का क्वेश्चन पेपर लिया है, सो that एक कॉन्फिडेंस बढ़ता है अगर हम कर, कर लेते हैं, है ना। और जो, जो हम लोग Geography पढ़ रहे हैं, Geography में देखिए अपना हीराकुड डैम आया हुआ है, और हिस्ट्री में तो आप लोग जानते हैं। तो इसको ब्लैंक पॉलिटिकल मैप रखें और उसे फिल करके देखें कि आपकी तैयारी का क्या लेवल है। अगर तैयारी अच्छी है बहुत अच्छी बात है, अगर तैयारी में कमी है तो टाइम रहते हम तैयारी कर लेंगे, है ना। एक क्वेश्चन और आ, मैंने इसके साथ लगाया हुआ है, वो क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन है हमारा दूसरा 2023 का ही, यानी पिछले साल का ही एक और सेट ऑफ पेपर आ, मैंने लिया हुआ है, क्योंकि बोर्ड का जब हम पेपर से प्रीवियस पीवाईक्यूज हम लोग सॉल्व करते हैं ना, हमारा कॉन्फिडेंस बढ़ता है कि यार मैं बोर्ड के लेवल के क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ, राइट। तो इस सरप्राइजिंग एलिमेंट को इंक्लूड करने का यही मकसद था, राइट। तो देखिए जैसे Geography में क्या आया है, उसमें हीराकुड डैम था पिछले वाले में, वो दूसरा सेट था, इस वाले डैम में क्या है, टेहरी डैम, राइट। ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और हाँ, मिलते हैं बहुत ही जल्दी एक और मजेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए keep learning, keep scoring full marks. Thank you so much.